स्टार प्लस की सीरियल imlie में हमने अब तक देखा कि imlie ब्लू काकी को धक्का देकर निकल जाती है। आगे ब्लू काकी समझती है कि प्रीता ने धक्का दिया है, उसे धोखा दिया है और लेकर आती है, थप्पड़ मारती है और बाद में पता चल जाता है कि वो तो imlie थी, ना कि प्रीता। आगे imlie अपने दद्दा को देखकर खुश हो जाती है और दद्दा imlie को देखकर खुश होते हैं। वहीं imlie और उसकी माँ और दद्दा के बीच में हमें इमोशनल बॉन्ड देखने को मिलता है। आगे ब्लू काकी आती है और कहती है कि ये शादी नहीं हो सकती है जब तक खानदानी कंगन बहू ने पहने ना हो। और आर्यन की माँ खानदानी कंगन लेकर आती है और ब्लू काकी जो है वो पहनाने जाती है और वैसे ही imlie के हाथों से खून आ जाता है। और इसी दौरान ब्लू काकी है जो यहाँ पर गरम तेल डाल देती है imlie पर और जिससे कि काफ़ी ज़्यादा जलन होती है imlie के हाथों में। और आगे आदित्य की माँ लेकर जाती है imlie को, तभी अचानक से एक वेटर आता है और कहता है कि आदित्य के कमरे से आवाज़ें आ रही हैं। तभी imlie को छोड़कर आदित्य की माँ जाती है। आगे ब्लू काकी के इरादे नेक तो होते ही नहीं हैं और इसीलिए वो imlie के सर पर बॉटल मारती है कांच का, जिससे कि वो बेहोश हो जाती है और imlie की जगह ले लेती है प्रीता। आगे मंडप में प्रीता आ जाती है और शादी की रस्में जो है शुरू हो जाती हैं और imlie परेशान होती है, वो देख रही होती है लेकिन चाह कर भी कुछ नहीं कर पाती है। वहीं यहाँ अर्पिता कहती है अपनी माँ से कि आखिर ब्लू काकी इतनी खुश कैसे हैं। वेल अब ऐसे में देखना ये है कि क्या हो जाएगी प्रीता और आर्यन की शादी, कैसे रोकेगी imlie इस शादी को। जानने के लिए देखना ना भूलें imlie. टेलीविज़न के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।